दिशल ब्लेंडिंग शेल के जदी तरीन टेक्निकल सेंटर्स में तजबेकार टेक्निकी माहरीन, ब्लेंडिंग से पहले, बेस ओए और इसमें शामिल होने वाले अज़सा यानि अडिटिव्स की कॉल्टी का पच्चिया करते हैं ताके ब्लेंडिंग के मैयार में कोई फर्क ना आने पाए ब्लेंडिंग प्लांट में बोत्रों के भराई से पहले हर बैच की कॉल्टी को मुकमल चेक किया जाता है और सिर्फ यही नहीं बलके इन बोत्रों की भराई के बाद इन पर शेल लोगों की उब्री हुई एलुमिनियूम फॉइल सील लगा दी जाती है जोके इसके असल और मैयारी होने की पहचान है इस सील के नाकल नामों किने है लहाजा आप दी शेल प्राड़क्स खरीब करते वक्त इस सील पर ज़रूर तबच्चो दें शेल पैकेजिंग और डिस्ट्रिब्यूशन बोतलों को सील के जाने के बाद अब अहम मरहला इन्हें आप तक पहुचाने का है लेकिन इस मरहले से पहले कई दूसरे मराहिल से भी गुजरना पड़ता है सील लगाने के बाद इन तमाव बोतलों की श्रिंक रैबिंग भी जाती है और फिर इन्हें कार्टन्स में बंद कर दिया जाता है प्रेख जाता है अब कार्टन्स शेल के अपने ट्रकों और कंटेरर में रखे जाते हैं आगे इने मुल्क भर में शेल के पैटल पंप्स और मुकरर करता डिस्टिबूचर्स तक पहुचाया जा सके ये डिस्टिबूटर्स इन कार्टन्स को वसूर करने के बाद इने शेल की प्रेंटिट गाड़ियों के जरी उन दुकानदारों तक पहुचाते हैं जहां से उन्हें आप तक पहुचना होता है शेल के इन मुकरर करता डिस्टिबूटर्स के जरीए मस्नुआत के फराहमी की बन्यादी वज़ा ये है आप तक ये तमाँ प्रॉड़क्स बगएर किसी ताखीर के पहुच सकें और आप तक किसी नकली प्रॉड़क्स के पहुचने का ख़गा ना रहे और आप सिर्फ शेल टीके मैयारी मस्नुआत इस्तिमाल करें जो गाड़ियों के तहफ उसकी जमानत है करें तक किसी नकली प्रॉड़क्स का ख़गा प्रॉचस का तक किसी जमाल करेंसी का ख़गा रहे हो प्रॉड़क्स बढ़ियों । झाल झाल